हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपको ले चलते हैं जयपुर के एक विशाल किले में। इस किले का नाम है नाहरगढ़ किला और इस किले को सुदर्शनगढ़ किले के नाम से भी जाना जाता है। नाहरगढ़ किला राजस्थान राज्य की राजधानी जयपुर में स्थित है और यह किला जयपुर रेलवे स्टेशन से करीब 17 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस किले में जाने के लिए एक और रास्ता जाता है जो रेलवे स्टेशन से महज पाँच किलोमीटर दूर है, लेकिन इस रास्ते से एक किलोमीटर पैदल खड़ी चढ़ाई चढ़नी पड़ती है। यह ऐतिहासिक किला जयपुर में अरावली पर्वतमाला की 700 फीट ऊंची पहाड़ी पर बना हुआ है, जो जयपुर के जयगढ़ किले से महज 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस किले का निर्माण सन 1734 ईस्वी में महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय द्वारा जयपुर शहर की सुरक्षा के लिए करवाया गया था। इस किले के अंदर दीवान ए आम, खजाना भवन, सैनिक विश्राम गृह, हवा मंदिर और माधवेंद्र भवन समेत कई ऐतिहासिक और बेहद आकर्षक संरचनाएं बनी हुई हैं। इन सभी इमारतों में से माधवेंद्र भवन सबसे आकर्षक इमारत है, जिसका निर्माण महाराजा सवाई माधो सिंह जी द्वितीय द्वारा करवाया गया था। माधवेंद्र भवन दस हिस्सों में विभाजित है, जिनमें से मुख्य भवन महाराजा के लिए था और शेष नौ भवन उनकी रानियों के लिए थे। महाराजा का भवन समस्त नौ भवनों से एक गलियारे के माध्यम से जुड़ा हुआ है, जिसे राजा का गलियारा कहा जाता है, और इस गलियारे के माध्यम से राजा किसी भी रानी के भवन में प्रवेश कर सकते थे। प्रत्येक भवन में शयन कक्ष, भंडार गृह, रसोई और शौचालय बने हुए हैं और इनके मध्य में एक चौक बना हुआ है। माधवेंद्र भवन भारतीय और पश्चिमी वास्तुकला का एक उत्कृष्ट नमूना है और इस भवन की छत से जयपुर शहर का मनमोहक नज़ारा बहुत ही रोमांचित करता है। इस किले में पानी की व्यवस्था के लिए एक टांका और दो विशाल बावड़ियों का निर्माण करवाया गया था और इन बावड़ियों में बारिश के पानी का संचय किया जाता था। इस किले में एक शीश महल बना हुआ है जो पूरा कांच से बना हुआ है। इस किले में एक संग्रहालय भी बना हुआ है जिसमें भारत के कई प्रतिष्ठित लोगों के स्टैचू बने हुए हैं, जिसमें अमिताभ बच्चन, सचिन तेंदुलकर, कल्पना चावला और महाराणा प्रताप समेत कई लोगों के स्टैचू शामिल हैं। इस संग्रहालय और शीश महल में घूमने के लिए अलग से पाँच सौ रुपये शुल्क लिया जाता है। इस किले में बॉलीवुड की दो सुपरहिट फिल्मों का शूट किया गया है, जिनमें रंग दे बसंती और शुद्ध देसी रोमांस के नाम शामिल हैं। ये किला जयपुर के प्रमुख आकर्षण केंद्रों में से एक है और इस किले में हर साल हजारों की संख्या में देशी और विदेशी सैलानी घूमने के लिए आते हैं। नाहरगढ़ किला पर्यटकों के लिए सुबह नौ बजे से शाम साढ़े छः बजे तक खुला रहता है और यहाँ पर जाने के लिए बावन रुपये प्रति व्यक्ति शुल्क लिया जाता है। बच्चों और स्टूडेंट्स के लिए कुछ रियायत है और विदेशी पर्यटकों के लिए कुछ अतिरिक्त शुल्क है। ये किला पूरे साल पर्यटकों के लिए खुला रहता है और इस किले में घूमने के लिए सबसे अच्छा समय सर्दियों का मौसम होता है। इस किले तक पहुंचने के लिए आप रेलवे स्टेशन से कैब या ऑटो कर सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को शेयर करें और ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।